नमस्कार मित्रों, मैं हिमांशु वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel polytechnic classes में। मित्रों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं आपको हाईवे इंजीनियरिंग पढ़ा रहा हूं। हाईवे इंजीनियरिंग में मैं आज आपके समक्ष रोड कंस्ट्रक्शन मटेरियल का लेक्चर नंबर फाइव लेके आया हूं। इस लेक्चर को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, part A and part B. Part A and part B में डिवाइड करने का कारण यह है क्योंकि इस लेक्चर में मुझे ऐसा लग रहा है कि इस चैप्टर में Objective questions की संख्या ज़्यादा हो सकती है, इसलिए मैंने इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया है। आज मैं आपको पार्ट ए पढ़ाऊंगा, पार्ट बी जो है आपका नेक्स्ट लेक्चर में आपको मिल जाएगा। आपसे एक बात और कहनी है मुझे कि जो टेलीग्राम चैनल है वह ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपको pdf वहीं पर प्राप्त होंगी। pdf में ऑप्शन ना देने का हमारा कारण यह है कि अगर pdf में हम आपको आंसर प्रोवाइड कर देते हैं तो उससे आप प्रैक्टिस अच्छे से नहीं कर पाएंगे। आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो, आप तैयारी अच्छे से कर पाएँ, क्योंकि जब उत्तर सामने लिखा रहता है तो हमारी नज़र उस पर जाती रहती है और हमारा माइंड जो है वो रिकलेक्ट नहीं कर पाता है कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसलिए आप हमारे वीडियो लेक्चर्स को देखते रहें, देखते देखते आपको आंसर याद हो जाएंगे। उसके बाद आप अपनी pdf से उसकी टेस्टिंग करें कि हमको कितना याद हुआ है। अगर कहीं पर कोई दिक्कत है तो फिर से वीडियो पर आकर और क्वेश्चंस को देखें, समझें और पढ़ें। तो चलिए देर नहीं करते हैं और शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न।
पहला प्रश्न है डॉट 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 छोटे ढेलों की शक्ल में दानेदार सिलिकामय पदार्थ है जो ग्रेनाइट, ट्रैप व लेटराइट पत्थरों के विघटन पर बनता है। ढेलों का आकार दो सेंटीमीटर से अधिक नहीं होता है। अब यह पूछा गया है कि कौन से, कौन सी ऐसी चीज है जो छोटे-छोटे ढेलों की शक्ल में है, दानेदार है, सिलिका में है, जो ग्रेनाइट, ट्रैप और लेटराइट पत्थरों के विघटन से या उसके, अ, डिसइंटीग्रेशन से, डिके से बनता है। ढेलों का आकार कितना है, दो सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब जो इंग्लिश वाले हैं उनके लिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। It is the granular siliceous substance in the form of small lumps which is formed on the disintegration of granite, trap, laterite stones. The size of lumps is not more than two centimeter. तो आप क्वेश्चन समझ गए होंगे यह क्या पूछ रहा है। नेक्स्ट पहला ऑप्शन है इसका बजरी, दूसरा ऑप्शन है मूरम, तीसरा ऑप्शन है आपका कंकर, ठीक है, और चौथा ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं, none of these. A option है आपका बजरी, बी ऑप्शन है आपका मूरम, सी ऑप्शन है आपका कंकर, डी ऑप्शन है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो पत्थरों के विघटन से जो बनता है और दो सेंटीमीटर के साइज से कम है, वो क्या होती है, वो आपकी होती है मूरम, जिसको बोलते हैं आप मोरंग। कहीं कहीं पर मूरंग का कलर रेड होता है, कहीं पर येलो होता है और कहीं पर डार्क होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, for the Place where there is a passage of flood water then the highway has to be built on. उन स्थानों पर जहां बाढ़ के पानी का मार्ग है तो राजमार्ग पर क्या बनाया जाना चाहिए? राजमार्ग पर बनाया जाना चाहिए, मतलब राजमार्ग जो है वो किस पर बनाएंगे अगर वहां पर बाढ़ का पानी का मार्ग है तो। For the places where there is a passage of flood water, है ना, पासेज ऑफ फ्लड वाटर, अगर पानी का बहने का, जो बाढ़ का पानी बहने के चांस हैं तो फिर हाईवे को आप किस पर बनाओगे? यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन ए है आपका एम्बैंकमेंट, एम्बैंकमेंट मतलब तटबंध। बी ऑप्शन है आपका सबवे, सुरंग पथ। सी ऑप्शन है ओवरपास, ऊपर सेतु। डी ऑप्शन है अंडरपास, अधो सेतु। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका तटबंध। अगर कहीं पर बाढ़ आ रही है, बाढ़ का पानी है, तो हमें तटबंध पर क्या बनाना पड़ेगा? हाईवे जो है वो तटबंध पर बनाना पड़ेगा या एम्बैंकमेंट पर बनाना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए कुछ क्वेश्चन आपको बहुत आसान लगेंगे, कुछ क्वेश्चन आपको बहुत आसान सही कठिन लगेंगे। तो आप ऐसा कीजिए, हम लोग जब क्वेश्चन बनाते हैं तो हमें यह देखना होता है कि एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं कभी-कभी हार्ड आ जाते हैं, कभी-कभी बहुत इजी आ जाते हैं, तो इन दोनों का अमलगम बनाना पड़ता है, मिक्स बनाना पड़ता है। ठीक है, और हम ये कोशिश करते हैं कि कोई भी आपके जो सिलेबस से है कोई भी क्वेश्चन छूटे नहीं। अगर हाँ कुछ हार्ड क्वेश्चन भी एक्स्ट्रा मिल जाते हैं तो वो हम आपको प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि हमें ज़्यादा मेहनत करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम कम मेहनत करेंगे और मान लो एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन इधर उधर सिलेबस से हो गया तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए थोड़ा कभी कभी क्वेश्चन अप हो जाता है तो उसकी आप टेंशन नहीं लीजिएगा, थोड़ा ज़्यादा तैयारी करेंगे तो आपके लिए ख़राब नहीं होगी। ठीक है, then next question है आपका, the layer which is constructed above the embankment is called. तटबंध के ऊपर बनी परत क्या कहलाती है? तटबंध के ऊपर बनी परत क्या कहलाती है? देखिए इसके पहले वाले क्वेश्चन को अगर आप समझ गए होंगे तो इस वाले क्वेश्चन को तुरंत कर देंगे। ए ऑप्शन है आपका सब ग्रेड, आधा स्तर। बी ऑप्शन है आपका फिलिंग, भराव। सी ऑप्शन है आपका आधार। डी ऑप्शन है आपका सब बेस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन आपका सही आंसर होगा सब ग्रेड। ए ऑप्शन आपका सही आंसर होगा सब ग्रेड। क्यों सब ग्रेड होगा? पहले मैंने क्या बताया, मान लीजिए बाढ़ आ रही है तो आप एम्बैंकमेंट बनाया, अब एम्बैंकमेंट के ऊपर रोड बना रहे थे निकलने के लिए, एम्बैंकमेंट के ऊपर जब रोड बना रहे थे तो ये लेवल क्या कहलाता है, सबसे नीचे का सब ग्रेड। ठीक है, तो इसीलिए यहां पर लिखा है तटबंध के ऊपर बनी परत क्या कहलाएगी, सब ग्रेड कहलाएगी। ठीक है, तो इसका A answer is the right answer. Next question है आपका, The highest CBR number, the highest CBR number is required for, the highest CBR number is required for, the highest CBR number is required for. ठीक है, तो सीबीआर नंबर जानते हैं, सीबीआर क्या होता है? सीबीआर बोले तो कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो। ठीक है, कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो एक ऑपरेटर्स आता है। ठीक है, कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो, इससे हम स्ट्रेंथ निकालते हैं। किसकी स्ट्रेंथ निकालते हैं? सॉइल की स्ट्रेंथ निकालते हैं। और इसमें किस किस लेयर की स्ट्रेंथ निकालनी होती है, किसका हाईएस्ट नंबर होता है, तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, पहला ऑप्शन पढ़ते हैं पेवमेंट, या पेवमेंट को हिंदी में बोलते हैं कुट्टिम, सबग्रेड आधा स्तर, सब बेस आधा आधार, बेस आधार। अब ये बताइए कि सबसे हाईएस्ट नंबर किसका होगा? अरे भाई सबसे हाईएस्ट नंबर उसका होगा जिसकी लेयर सबसे नीचे होगी, और सबसे लेयर नीचे किसकी होती है? सब ग्रेड की होती है। ठीक है, सब ग्रेड की होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पांचवा क्वेश्चन है आपका, what is the most common waste material used in construction? What is the most common waste material used in construction? निर्माण में उपयोग किए जाने वाली सबसे आम अपशिष्ट सामग्री क्या है? ए ऑप्शन है आपका फ्लाई ऐश, धूम्र भस्म, बी ऑप्शन है स्लैग, सी ऑप्शन है पोजोलोना, डी ऑप्शन है राइस हस्क, चावल की भूसी, या यहां पर आप ये कर सकते हैं चावल की या धान की भूसी, है ना। वैसे तो आप चावल की भूसी कह सकते हैं, सबको पता है चावल की भूसी क्या होती है। तो ए ऑप्शन आपका क्या बताया मैंने आपको, fly ash, B option slag, C option pozzolana, D option आपका चावल की भूसी। तो निर्माण में जो उपयोग होने वाली सबसे आम अपशिष्ट सामग्री है वो है आपका fly ash is the right answer, fly ash is the right answer. जैसे कि ये फ्लाई ऐश कहाँ से निकलती है? जब इलेक्ट्रिसिटी का निर्माण होता है तो आप क्या करते हैं, स्टीम टरबाइन को चलाने के लिए पानी को भाप बनाना पड़ता है। जब पानी को हम भाप बनाते हैं तो पावर प्लांट्स में कोयले को, कोयले के चूर्ण को, मतलब कोयले को बारीक बारीक पीस दिया जाता है, उसके बाद प्रेशर से भट्टी में झोंका जाता है और यह जब जलता है तो इसकी राख जो है उड़ती है। ठीक है, उस राख को इलेक्ट्रॉनिक प्रेसिपिटेटर से हम क्या करते हैं, एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं और यही राख आपकी क्या कहलाती है, फ्लाई ऐश कहलाती है। ठीक है, इसकी ब्रिक्स भी बनती हैं और रोड कंस्ट्रक्शन में भी इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आपका question, bitumen is a by product of, bitumen is a by product of, bitumen का सह उत्पाद कौन सा है? ठीक है, बिटुमिन किसका सह उत्पाद है, बिटुमिन किसका सह उत्पाद है? तो ए ऑप्शन है आपका लकड़ी, बी ऑप्शन है आपका पेट्रोलियम, सी ऑप्शन है आपका मिट्टी का तेल या केरोसिन, डी ऑप्शन है आपका कोयला। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को समझना बहुत आसान है, करना बहुत आसान है, आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपने बिटुमिन वाला चैप्टर पढ़ा है तो जरूर समझ में आ गया होगा। पेट्रोलियम से क्या निकलता है, बिटुमिन निकलता है। ठीक है, पेट्रोलियम को जब हम आसवन करते हैं, उसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मतलब जब किसी चीज को हम उसके टेम्परेचर के हिसाब से पार्ट दर पार्ट, लेयर दर लेयर जो है हम क्या करते हैं, उसको वाष्पित करते हैं। तो कब आपने पढ़ा होगा हाई स्कूल इंटर में कि कभी आपको गैसोलीन मिलेगी, कभी आपको डीजल मिलेगा, कभी आपको पेट्रोल मिलेगा, कभी आपको जो है वो बिटुमिन मिलेगा, ठीक है, कभी आपको वैसलीन के प्रोडक्ट प्राप्त होंगे। तो इस तरीके की चीजें जब मिलती हैं तो उसको बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Tar is a by product of, tar is a by product of, tar किसका सह उत्पाद है या किसका उप उत्पाद है? ए लकड़ी, बी पेट्रोलियम, सी मिट्टी का तेल, डी कोयला। ए लकड़ी, B petroleum, C kerosene, D कोयला या कोल। तो किसका उत्पाद है? तो यह है उत्पाद आपका वुड का, लकड़ी का उत्पाद है। क्या लकड़ी का उत्पाद है? टार। टार किसका उत्पाद है? लकड़ी का। टार किसका उत्पाद है? लकड़ी का। ठीक है, तो लकड़ी से बनता है क्या? वुड से बनता है आपका टार। ठीक है, जब वुड को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जलाया जाता है, अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति में वुड को जला दोगे तो क्या बनेगा? कोयला बन जाएगा। अगर अनुपस्थिति में जलाते हैं तो क्या बन जाता है? टार बन जाता है। आपने हाई स्कूल में प्रैक्टिकल किए भी होंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, जब पहला वाला क्वेश्चन मैंने बताया तो उसमें क्या बताया कि अगर बिटुमिन की बात करेंगे तो बिटुमिन किससे मिल रहा है आपका? बिटुमिन मिल रहा है पेट्रोलियम के प्रभाजी आसवन से, ठीक है, या फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in the initial stage of construction which type of pavement is cheap. निर्माण के प्रारंभिक चरण में किस प्रकार का कुट्टिम सस्ता है? निर्माण के प्रारंभिक चरण में किस प्रकार का कुट्टिम सस्ता होता है? In the initial stage of construction which type of pavement is cheap. तो ए ऑप्शन is लचीला flexible pavement, D B option is rigid pavement, C option is composite pavement और D option is water bound macadam या जलबंध मैकाडम। ठीक है, तो here कौन सा होगा आंसर? आप लोग भी थोड़ा सा सोचिएगा, अंदाजा लगाइएगा, और उसके बाद जब मैं आपको क्वेश्चन के आंसर बताता हूं तो आप उस पर निश्चिंत हो जाइएगा कि हाँ ये सही आंसर होगा। तो here A option is the correct answer. Flexible pavement जो है वह सबसे सस्ता होता है प्रारंभिक चरण में, ठीक है। इसमें मेंटेनेंस को नहीं जोड़ा गया, इसीलिए यहाँ पर प्रारंभिक चरण की बात की गई है क्वेश्चंस में। नेक्स्ट है the plate bearing test is used to evaluate. Plate bearing test का उपयोग किसका मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ए ऑप्शन है modulus of subgrade reaction, B option है modulus of sub base reaction, C option है आपका modulus of base reaction, D option है modulus of pavement. A option है आधा स्तर प्रतिक्रिया मापांक, बी ऑप्शन है आपका आधा आधार प्रतिक्रिया मापांक, सी ऑप्शन है आधार आधार प्रतिक्रिया मापांक और डी ऑप्शन है आपका कुट्टिम का मापांक, ठीक है। मॉडुलस मतलब मापांक। तो हेयर जो आपका सही आंसर होगा वो आप क्या होगा, A option is the right answer होगा। आधा स्तर की प्रक्रिया मापांक निकालते हैं किससे, प्लेट बेयरिंग टेस्ट से। अब भैया ये कैसे आपको पता चलेगा, तो देखिए जब प्लेट बेयरिंग टेस्ट करते हैं तो भैया मिट्टी का ही, मिट्टी पर ही टेस्ट करते हैं प्लेट बेयरिंग टेस्ट, ना कि आप रोड बनाने के बाद करते हो। अगर रोड बनाने के बाद करते तो सब ग्रेड बेस बेस का करते, सब बेस का करते या बेस का करते या टॉप लेयर का करते। लेकिन अब जब ये आप टेस्ट करते हो प्लेट लोड टेस्ट, तो मिट्टी को, मिट्टी पर ही तो करते हो आप टेस्ट जिस पर रोड बनानी है, तो इसीलिए उस पर सब ग्रेड का टेस्ट कर रहे हो, ठीक है। तो modulus of sub grade reactions. Okay, next है आपका stone aggregate do not have to resist. Stone aggregate को किसका जो है वो विरोध नहीं करना पड़ता है। स्टोन एग्रीगेट को किसका विरोध नहीं करना पड़ता है, तो पहला ऑप्शन है अपक्षय प्रभाव का, बी ऑप्शन है यातायात भार का, सी ऑप्शन है पहिया भार प्रतिबल का और डी ऑप्शन है आपका सॉइल लोड का, ठीक है। तो स्टोन एग्रीगेट को किसका भार का आपका विरोध नहीं करना पड़ता है, मतलब किसका भार सहन नहीं करना पड़ता है, तो वो है आपका डी ऑप्शन सॉइल भार, डी ऑप्शन सॉइल भार। अब ये कैसे, तो देखिए स्टोन एग्रीगेट ये है, ठीक है। अब इसके ऊपर रोड बनी हुई है, इसके ऊपर व्हील जड़ेगा, पहिया चलेगी। अब लोड तो यहां पर है, ये क्यों बियर करेगा इसका, सॉइल का लोड तो यहाँ पर है, यहाँ होता तो ये बियर करता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन को समझना आसान, समझ जाएं तो हम उसके आंसर को बहुत जल्दी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, soft aggregates are used in, soft aggregates are used in, नरम मिलावे का उपयोग किसमें किया जाता है? नरम मिलावे का उपयोग किसमें किया जाता है? तो ए है लोअर लेयर्स, बी है upper layers, everywhere in pavement, कुट्टिब में हर जगह, डिपेंड्स अपॉन मटेरियल, सामग्री पर निर्भर करता है। ठीक है, तो ए ऑप्शन है आपका राइट आंसर, लोअर लेयर। जो नरम मिलावा होता है, सॉफ्ट सॉइल, सॉफ्ट एग्रीगेट होता है, उसको हम क्या करते हैं, निचली परतों में उसका यूज करते हैं। देखिए जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते हैं वैसे वैसे हम हार्ड चीज़ों का यूज करते हैं, और जैसे जैसे हम नीचे पहुंचते हैं तो हम नरम चीज़ों का यूज करते हैं, नरम मिलावे को। ठीक है, नेक्स्ट है आपका which of the following is a soft aggregate. इस क्वेश्चन से आपका जो पहले वाले क्वेश्चन का डाउट था वह क्लियर हो जाएगा कि सॉफ्ट एग्रीगेट में क्या आता है और हम उसको नीचे क्यों यूज करते हैं। तो which of the following is a soft aggregate, निम्न में से कौन सा नरम मिलावा है? A option brick, B option gravel बजरी, सी ऑप्शन मिट्टी, D option silt. A option आपका है ब्रिक्स, बी ऑप्शन है बजरी, सी ऑप्शन है आपका क्ले या मिट्टी, डी ऑप्शन है आपका सिल्ट। ठीक है, तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा आपका ए, जिसका नाम है ब्रिक या ईंट। इसीलिए हम ईंट पहले जब मिट्टी को कूटते हैं, मिट्टी के ऊपर हम क्या करते हैं, ईंट को कूट देते हैं, फिर हम स्टोन डालना शुरू करते हैं, एग्रीगेट डालना शुरू करते हैं। ठीक है, तो आपको पहले क्वेश्चन का भी जवाब मिल गया होगा और दूसरे का भी। देखिए जब आप मेरे से पढ़ेंगे, मैं आपको बहुत इत्मीनान से पढ़ाता हूँ, मुझे किसी चीज़ की हड़बड़ी नहीं रहती, चाहे संस्था में पढ़ा रहा हूँ या मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि जो अध्ययन का स्तर होता है वह तभी अच्छे से समझाया जा सकता है जब उसको बहुत आराम आराम से आपको बताया जाए। आप एकदम भागना नहीं है किसी चीज़ को कि आपको कहीं जाना है, भागते हुए पढ़ना है, ऐसा नहीं करना है। भागते हुए जब आप पढ़ना है तो चीज़ों को आप ना तो समझ पाएंगे, सिर्फ क्या करेंगे, बस देखते रहेंगे, उसको दिखाना हमें नहीं है, हमको बहुत आराम से और आपको एक एक क्वेश्चन समझा के बताना है, जिससे जो धीमा बच्चा हो, पढ़ने में जो धीमा हो उसको भी समझ में आए, जो पढ़ने में तेज है उसको भी समझ में आए। ठीक है, तो हमको जो है कभी भी जल्दी नहीं रहती, इसीलिए जब भी मैं आप पढ़ाता हूँ, आप लोगों ने मेरे वीडियोस देखे होंगे तो उसमें देखा होगा बहुत बहुत आराम से मैं पढ़ाता हूँ, आराम से समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, Impact value test, impact value test is used to measure. Impact को हिंदी में बोलते हैं संघट्ट, वैल्यू मान और टेस्ट आपका परीक्षण। तो संघट्ट मान परीक्षण का उपयोग मापने के लिए किया जाता है। तो किसे मापने के लिए करते हैं? ए ऑप्शन है आपका कठोरता या हार्डनेस, बी ऑप्शन है आपका टफनेस या चीमड़पन, सी ऑप्शन है आपका व्हील लोड पहिए का भार, और डी ऑप्शन है आपका स्ट्रेंथ। ठीक है, तो इम्पैक्ट, इम्पैक्ट टेस्टिंग मशीन आपने देखी होगी, कुछ ऐसी होती है, ऐसी एक मशीन होती है, यहाँ पर कटोरा बाउल रखा होता है, इसके ऊपर एक सिस्टम लगा होता है और इस सिस्टम से ऐसे एक लोड लगा हुआ होता है, इस तरीके का एक लोड लगा हुआ होता है। मैं थोड़ा सा यहाँ फिगर, इसके बराबर में यहाँ पर लोड लगा हुआ होता है इस तरीके का। ठीक है, फिगर हो सकता है बाई हैंड सही ना आए, इस तरीके का। इसका वजन होता है 14.4 केजी के आसपास होता है, 14.6 14.4 केजी के आसपास। ठीक है, और इस वजन को इसके ऊपर क्या करते हैं, गिराते हैं, और इस, इस बाउल में क्या रखा होता है, एग्रीगेट रखा होता है। ठीक है, तो वो टेस्टिंग आपको याद होगा, अगर नहीं याद है तो कोई बात नहीं, अभी आप इसको पढ़ लीजिए। तो इससे टफनेस निकालते हैं, इम्पैक्ट वैल्यू टेस्ट से हम क्या निकालते हैं, टफनेस निकालते हैं। ठीक है, टफनेस को हिंदी में क्या बोलते हैं, चीमड़पन बोलते हैं। ठीक है, और अगर आपको इसको नॉर्मल भाषा में समझना है तो मैं आपको बता दूं, इसको एक रोड पेमेंट के लिए क्यों निकालते हैं, रोड की एग्रीगेट के लिए क्यों निकालते हैं, तो वो भी बता देता हूं। देखिए, मान लीजिए ये रोड है, ठीक है, अब इस रोड में आपका गाड़ी लगातार ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, ट्रक मूव कर रहा है, तो तब, तब तो इसका एब्रेजन होगा, ठीक है, घर्षण होगा, तो उसको तो हम किसी और ऑपरेटर से निकालेंगे। ठीक है, जैसे उसको किससे निकालेंगे हम, उसको निकालेंगे कैलिफोर्निया से। ठीक है, कैलिफोर्निया जो आपका रोटेटिंग ड्रम मशीन है उससे निकालेंगे, कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो से नहीं, कैलिफोर्निया एब्रेजन रेशियो जो एब्रेजन मेथड है उससे निकालेंगे, जो एब्रेजन ड्रम है। ठीक है, तो उसकी बात यहाँ पर नहीं करेंगे। अब मान लीजिए कोई ट्रक है हमारा और किसी एकदम से आके ब्रेक लगा दिया और एकदम से आके रुक गया, सडन लोडिंग है ना, जैसे कि यहाँ पर कोई ईंट रखी हो, आपने ईंट के ऊपर ऊपर से एक ईंट छोड़ दी, तब ईंट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो यही तो यहाँ पर कर रहे हैं, 14 किलो वजन थोड़ी ऊंचाई से छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन है, the capability of aggregate to resist more weathering action and wheel load is called. अधिक अपक्षय क्रिया को पहिए के भार का सहन करने के लिए मिलावे की क्षमता को कहा जाता है। यहाँ पहिए के भार को, है ना, पहिए के भार को सहन करने के लिए मिलावे की क्षमता को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन है आपका कठोरता, बी ऑप्शन है आपका चीमड़पन, सी ऑप्शन है आपका स्थायित्व, डी ऑप्शन है आपका कोड़ीता। ए ऑप्शन है आपका हार्डनेस, बी ऑप्शन है आपका टफनेस, सी ऑप्शन है आपका ड्यूरेबिलिटी और डी ऑप्शन है आपका एंगुलरिटी। तो भैया ये क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, देखिए अधिक अपक्षय क्रिया, अधिक अपक्षय क्रिया मतलब कोई चीज नष्ट हो रही है धीरे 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 ज्यादा देर तक, और पहिए के भार, पहिए के लोड को सहन भी कर रही है। अब जब ज्यादा दिन तक कोई चीज नहीं रुकती है तो क्या कहते हो? कोई आप फोन लाते हो, कोई सामान लाते हो, तो आप क्या कहते हो, भैया ये कितने दिन तक चलेगा? तो वह कितना ड्यूरेबल है, है ना, वो कितना ड्यूरेबल है, तो इसीलिए उसकी कितनी स्टेबिलिटी है, ठीक है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं स्थायित्व या ड्यूरेबिलिटी। ठीक है, यहां तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, क्वेश्चंस को समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifteenth question, the specific gravity for the aggregate should be within the range of, मिलावे के लिए विशिष्ट गुरुत्व की सीमा के भीतर होना चाहिए, मतलब मिलावे का विशिष्ट गुरुत्व कितना होना चाहिए। ए ऑप्शन है आपका 2.5 to 2.8, B option 2.6 to 2.9, C option 2.4 to 2.6, D option आपका 2.2 टू 2.6। ए ऑप्शन है आपका 2.5 से 2.8, बी ऑप्शन है 2.6 से 2.9, सी ऑप्शन है 2.4 से 2.6, डी ऑप्शन है 2.2 से 2.6। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? जो मिलावे का स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होनी चाहिए, किसकी सीमा के भीतर होनी चाहिए, तो 2.6 टू 2.9 के भीतर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, the sum of flakiness. यहां पर आप सम की जगह आप क्या कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन भी कह सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सम भी कह सकते हैं। The sum of flakiness index and elongation index should not exceed, चपटे मिलावे का सूचकांक और लंबोत्तर मिलावे का सूचकांक का योग, ठीक है, कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए, तो 15%, 20%, 30%, 40%। ए ऑप्शन है आपका 15, बी ऑप्शन है आपका 20, सी ऑप्शन है आपका 30 और डी ऑप्शन है आपका 40। ठीक है, तो ये कितना नहीं होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग रट लीजिएगा। 30% से ज्यादा नहीं होना चाहिए चपटे मिलावे का सूचकांक और लंबोत्तर मिलावे का सूचकांक का योग। ठीक है, सूचकांक बोले तो एलोंगेशन इंडेक्स और एलोंगेशन बोले तो लंबोत्तर और फ्लैकीनेस बोले तो चपटा। ठीक है, आपने टेस्ट भी किया होगा एग्रीगेट के, अगर टेस्ट आपके कॉलेज में आपकी संस्थाओं में करवाए गए होंगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है the crushing strength, the crushing strength, no sorry, the crushing value of the Aggregate determines its, the crushing value of the aggregates determines its, मिलावे का संदलन मान को बताता है। ए ऑप्शन है आपका हार्डनेस या कठोरता, बी ऑप्शन है आपका स्ट्रेंथ या सामर्थ्य, सी ऑप्शन है आपका टफनेस या चीमड़पन, डी ऑप्शन है आपका ड्यूरेबिलिटी। ए ऑप्शन है आपका कठोरता, बी ऑप्शन है आपका सामर्थ्य, सी ऑप्शन है आपका चीमड़पन, डी ऑप्शन है आपका ड्यूरेबिलिटी। तो क्रशिंग स्ट्रेंथ क्या होता है, आपने एक टेस्ट किया होगा, आपने बुक में देखा होगा, एक ऐसे ऐसे ऑपरेटर्स होता है इस तरीके से, इसमें गिट्टियां भरी रहती हैं, ठीक है, और उन गिट्टियों के ऊपर हम क्या करते हैं, एक पिस्टन से लोड लगा रहे होते हैं नीचे के साइड की ओर, ठीक है, तो इसको बोलते हैं क्रशिंग स्ट्रेंथ। इसमें एग्रीगेट नीचे को प्रेस होके क्रश हो जाता है, टूट जाता है, इसको क्या बोलते हैं। देखिए जब हम किसी चीज को, जैसे आप किसी व्यक्ति को क्या कर रहे हैं, फोर्स से दबा रहे हैं, तो क्या कहेंगे, अरे भाई तुम्हारे अंदर कितनी ताकत है, है ना, तो उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, ठीक है, तो here strength is the right answer, सामर्थ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मृतिका या चिकनी मिट्टी, मृतिका या चिकनी मिट्टी या क्ले, ठीक है, कणों का माप होता है, the size of particle of clay. तो ए ऑप्शन है आपका दशमलव जीरो जीरो टू एम एम से कम, दशमलव जीरो जीरो टू से दशमलव zero zero six M M, दशमलव जीरो जीरो सिक्स एम एम से टू एम एम और दो एम एम से ज़्यादा। Less than point zero zero two, point zero zero two M M to point zero zero six, point zero six, point zero six to two M M, more than two M M. तो आपका जो क्ले का साइज होता है वो क्या होता है, लेस देन पॉइंट जीरो जीरो टू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिल्ट के कणों का माप होता है, सिल्ट के कणों का माप होता है, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए मैं आपको जो उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं मैं सारे बताने का प्रयास करता हूं, क्योंकि एग्जाम कोई पेपर हम तो नहीं बना रहे, जो भी बनाएगा वो देगा यहीं से, तो क्या देगा वो तो हमें नहीं पता, बट देगा इसी में से, ये हमें पता है। तो इसलिए हमको जो उतने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं तो हम आपको सब करवा रहे हैं, जिससे आपका सारी तैयारी हो जाए। तो सिल्ट के कणों का माप होता है, the size of the particle of silt point zero zero two M M से कम, point zero zero two M M से point zero zero six M M, point zero zero six, point zero six M M से टू एम एम और दो एम एम से ज़्यादा। तो देखिए ये वाला तो होगा नहीं क्योंकि अभी ऊपर पढ़ चुके हैं क्ले, तो point zero zero, point zero zero two M M से point zero zero six M M is the right answer, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट क्या आंसर होगा वो आपको अंदाजा हो ही गया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रेत अथवा बालू के कणों का माप होता है the size of the particle of sand. रेत या बालू एक ही चीज है, रेत या बालू के कणों का माप होता है the size of the particle of sand कितना होता है, point zero zero less than point zero zero two, ये हो ही नहीं सकता। Point zero zero two M M से पॉइंट जीरो जीरो सिक्स ये नहीं हो सकता क्योंकि ये किसका है, ये आपका सिल्ट का है। तो point zero zero six M M से point, point zero zero six M M से टू एम एम बिल्कुल सही जवाब। ये आपका किसका साइज होगा, रेत का साइज होगा या बालू का साइज होगा, ठीक है। और दो एम एम से ज्यादा फिर आपके कोर्स में हम चले जाते हैं, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त होता है। इसका पार्ट बी मैं आपको जल्द ही अपलोड करूंगा, ठीक है। तब तक आप इस जो लेक्चर को बहुत ध्यान से देखिए। एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने अपनी भाषा में समझाने की कोशिश की, की है। जितना मेरी क्षमता है, जितना मेरा मुझ कैलिबर है, उतना मैंने आपको बताने का प्रयास किया है। क्वेश्चंस को आप लोग ध्यान से अगर पढ़ेंगे, ध्यान से समझेंगे, और जो हम pdf दे रहे हैं उससे बाद में प्रैक्टिस करिएगा। जब आपका एग्जाम के टाइम आ जाए फिर देखिए कि हमें कितना आ रहा है, जो हमारे सर ने करवाया है उसमें हमें कितना आ रहा है, तो जिससे आपकी तैयारी बहुत अच्छे हो। हम भी यही चाहते हैं कि आप बहुत अच्छे नंबर लाएं, ठीक है। तो आप लोग चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, लाइक कर दें। pdf जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। Thank you so much, thanks for watching dear.